पर्वत और पठार किसे कहते हैं, इसमें हम आपसे कई बार से पूछ रहे, अगर आप अंतर नहीं बताएंगे तो हम भी बताने वाले नहीं हैं, क्योंकि जब आप नहीं बताएंगे तो हम काहे बताएं। काहे भाई, आप भी खुद अपने आप में अध्यापक हैं, चार सेमेस्टर पढ़कर आ रहे हैं, पंद्रह साल पढ़े हैं, कक्षा एक से लेकर पंद्रह तक, फिर दो ही साल बी टी सी बी एड करके आए हैं, तो फिर आपको पर्वत और पठार में अंतर नहीं पता है तो हम काहे बताएं। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं भारत में पर्वत पठार की व्याख्या। तो सबसे पहले हम लोग पर्वत पढ़ लेते हैं। अगर पर्वत में पढ़ते हैं तो सबसे पहले आता है हमारा नाम ही आ जाता है मन में हिमालय। हिमालय को महान हिमालय भी कहते हैं। हिमालय एक नौवलित पर्वत है। कौन सा पर्वत है? नौवलित पर्वत। तो पर्वत के नाम आते हैं, ये पर्वत की उत्पत्ति कैसे हुई, ये वलित पर्वत क्या होता है, वलन क्या होता है, भ्रंशन क्या होता है, ये कई कॉन्सेप्ट है, ये भौगोलिक कॉन्सेप्ट है। खासकर ये आपके डी एस एस बी और सुपर टी टी की परीक्षा में है। आपके लिए केवल इतना है कि हिमालय की क्या है, लेकिन हम फिर भी देख लेते हैं हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई। अगर हिमालय की उत्पत्ति की बात दे, देखा जाए तो आज वर्तमान में जहाँ हिमालय है, कभी यहाँ पे बहुत बड़ा सागर रहा करता था। कितना बड़ा सागर रहता था? कितना बहुत बड़ा, कितना बड़ा, एक हाथ, दो हाथ, तीन हाथ, कितना बड़ा। पूरे पृथ्वी पर सबसे पहले एक महाद्वीप और एक महासागर था, मतलब एकल महाद्वीप और एकल महासागर था। यह संकल्पना एक व्यक्ति ने दी थी जिसका नाम था अल्फ्रेड वैगनर। क्या नाम था? अल्फ्रेड वैगनर। ये यूरोपियन के एक जलवायुवेत्ता थे, लेकिन उन्होंने ये अपनी थियरी दी जिसमें उन्होंने कहा था, उसकी थियरी का नाम था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। मतलब उन्होंने ये बताया कि संपूर्ण महाद्वीप जो आज अलग अलग दिखता है, कभी ये एक रूप में था। अगर हम उसको देखना चाहें तो ऐसे बताया उन्होंने, कहा ये ये मानी पृथ्वी थी तो एक ऐसे बड़ा सा महाद्वीप था, एकल महाद्वीप। इसका नाम उन्होंने पेंजिया रखा। पेंजिया मतलब जो सातों महाद्वीप एक में जोड़कर बना हुआ, तो उनको क्या कहा? पेंजिया कहा। और चारों तरफ ये पानी था, इसका नाम उन्होंने क्या रखा? पैंथालासा रखा। ठीक, क्या रखा? पैंथालासा। एक महाद्वीप और एक महासागर की परिकल्पना की, और किसने की? अल्फ्रेड वैगनर ने की। उन्नीस सौ दस बारह में किया, लेकिन इनकी थियरी को लोगों ने ध्यान नहीं दिया। फिर उन्नीस सौ बीस में खूब चर्चित हुए। अच्छा, प्रश्न ये उठता है जब दस बारह में आए, चर्चित बीस में क्यों हुए? एक बड़ा प्रश्न है। बड़ा प्रश्न इसलिए है कि तब लोग प्रथम विश्व युद्ध में व्यस्त हो गए, तो थियरी उरी भाड़ में जाए पढ़ना, पहले जमीन हड़पना शुरू करते थे। ठीक, इसलिए उनकी थियरी को उतना मान्यता नहीं दी गई। अब प्रथम विश्व युद्ध कब से कब चला, सामूहिक रूप से बताते तब भी पता चलता, कुछ लोग को नहीं आता। ठीक है, तो ये पेंजिया और पैंथालासा ये था या नहीं था ये मैं नहीं जानता। ये किसने बताया हमें? अल्फ्रेड वैगनर ने बताया। तो उन्होंने हमें बताया, हमने आपको बताया। हमें कौन उनको कौन बताया? एक क्रमिक विकास के रूप में था। उनकी भी दिमाग चक्षु खुल गई थी कि ऐसा हो सकता है। कैसे खुली? जैसे आप देख रहे हैं न्यूटन वहां पढ़ने गया तो भाग गया, जब भाग के बाग में पहुंचा देखो सेब गिरा, तो कहा लगता है कुछ ऊपर से गिरता है। क्या बचपन से उसको ये पता नहीं था कि कोई वस्तु ऊपर फेंक के नीचे जाए, लेकिन उसके ज्ञान चक्षु तब खुले। जैसे अभी आप यहाँ भी बैठे कुछ लोग के नहीं खुले, कुछ लोग बैठेंगे बतियाएंगे, सोचेंगे कब छोड़े घर जाएं, तो चक्षु कब खुलेंगे? जब उनके पास वाला साथ वाला जब चालीस हजार रुपया महीना उठाएगा और जाएगा शॉपिंग करने, ये क्या निकल रहे हैं, एक ठो कपड़ा साड़ी के लिए झगड़ा करेंगे महीनों सालों तक, ठीक। और वो जब मन किया विद्यालय से निकले, स्कूटी चालू किया, गए पहुंचे, पता चला सत्ताईस हजार की शॉपिंग, स्वाइप किया, काम खत्म। तब समझ में आएगा, तब चच्चू खुलेंगे। तो वही है का वर्षा जब खेत सुखाए, खेत सुखाए ना, चलिए अच्छा जोन सुखाए, तो ये पैंथालासा हो गया और ये पेंजिया हो गया। और पैंथालासा पेंजिया एकल महाद्वीप था। उन्होंने बताया, जो बताया उन्होंने बताया, मैं नहीं बता रहा। उन्होंने ये बताया पृथ्वी और सूर्य की और चंद्रमा की आकर्षण शक्तियों के कारण पृथ्वी घूर्णन कर रही थी और उसमें गुरुत्वाकर्षण बल लगने के कारण कुछ हिस्सा पीछे रह गया, कुछ अपकेंद्रीय बल के कारण ये इसका विभंजन हुआ। ये उन्होंने कहा, मैंने नहीं कहा। हो सकता उन्होंने गलत कहा हो, हो सकता हो, बाद में देखेंगे। तो पेंजिया को उन्होंने क्या किया, विभंजन कर दिया, मतलब पेंजिया दो भागों में टूट गया। तो महिलाएं समझ सकती हैं बहुत आसानी से, अगर इसको यहां से तोड़ दिया जाए तो बीच में क्या हो जाएगा, और जब गैप हो जाएगा तो यहाँ क्या आ जाएगा, तुरंत पानी आ जाएगा। अब कोई जल कहेगा, कोई वाटर कहेगा, कोई नीर कहेगा, हम जानते हैं आप लोग हिंदी पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पानी आ जाएगा, यहाँ जल का जमा हो जाएगा। जब जल जमा हो गया तब इसके नाम बदल गए, क्या हो गए? जैसे गेहूं, आटा और रोटी। गेहूं कब है? आज उसे पीस दिए तब आटा, आज उसको पका दिए रोटी, और अगर पैर से बना दिए तब पाव रोटी। इधर आते हैं। तब यहां पे अभी तक तो ये क्या था, पेंजिया और पैंथालासा था। अच्छा टूट गया, इसके नाम भी बदल जाएंगे। तो ऊपर वाले का नाम क्या रखा गया, अंगारा लैंड। ये बाद में देखिए किस वैज्ञानिक ने कहा, क्यों कहा, क्योंकि आप लोग नेट जे आर एफ तैयारी तो कर नहीं रहे, आप एक प्राइमरी स्कूल के मामूली मास्टर बनना है। तो ये जानिएगा, इसे अंगारा लैंड कहा गया और इसे गोंडवाना लैंड क्यों कहा गया, सब कभी बाद में देखा जाएगा। इसे गोंडवाना लैंड कहा गया। और जो बीच में पानी बह गया, भर गया, सीधी सी बात है, जगह खाली तुरंत पानी घुस जाएगा, तो इसे तैतीस महासागर कहा गया। क्या कहा गया? तैतीस महासागर। ट से टमाटर, थ से यही है, तैतीस महासागर, ठीक। क्या कहा गया? तैतीस महासागर। अरे जो बाहर पनिया आई एक नाम क्या है? पानी, हाँ पैंथालासा है ये। क्या है ये? पैंथालासा। अब हमने देखा तेथिस महासागर या अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड हो गया। अच्छा, जब ये पेंजिया और पैंथालासा था तो तो क्या सूर्य निकलता था? सूर्य सूर्योदय होता था? जब सूर्योदय होता था, आप बताइएगा ये जलचक्र क्या होता है? जिसको बताने का मानो केवल हाथ उठा देगा लेकिन बोलेगा नहीं, जिसको मानो इच्छा हो। जलचक्र क्या होता है? किसी की इच्छा नहीं बताने की, कोई नहीं जानता जलचक्र क्या है। आप जानते हैं जलचक्र से होने वाले पांच हानियां, हम बताते रहे। जलचक्र बताइए। आप जानते हैं सामने वाले क्वेश्चन बाद पलट देना चाहिए, अगर क्वेश्चन नहीं बदलेंगे तो रट्टा मार लेता है। जलचक्र क्या है पीछे बताइए। हाँ, जलचक्र फसल चक्र में क्या अंतर है बताइए। हाँ सही कहने उन्होंने। आइए देखते हैं। जलचक्र का मतलब केवल वर्षा होना वाष्पीकरण होकर जाना नहीं है, मतलब हमारे स्थल पर, हमारे महासागर पर जल स्तर सदैव बरकरार रहना। इसके लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल हम ले सकते हैं। जैसे अगर पूछ दे कोई, जैसे दुर्गा प्रसाद से अगर हम ही पूछ दिया कि हिमालय की ऊंचाई कितनी है, तो कितनी है? आठ हजार पांच सौ। अरे दुर्गा प्रसाद से पूछे भैया, आप लोग कहाँ डिस्टर्ब कर रहे हैं बीच में, बताइए। कम्युनिकेशन टूट जाता है ना, अब दो लोग फोन में बतिया रहे बीच में जाकर चिल्लाए लगो तो बात हो पाएगी? तो उन्हें बात हो रही दुर्गा प्रसाद से, बताइए आठ हजार पांच सौ कुछ। चलिए ठीक, इन्होंने कहा आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर है। ये कहां से? हमरे घर से, आपके घर से, कहां से, कहां से नापेंगे इसको? कहां है? समुद्र तट से? समुद्र तट से कि समुद्र तल से? तल माने समुद्र का एकदम नीचे गहरा भाग। पीछे बताएं आप लोग, ये हिमालय कहां से नापेंगे कि आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर है, ये पामीर इतना ऊपर है, ये कहां से माप नापते हैं? पचास दिया था, बता रहे, छोटी छोटी बातें भी रोके रख रही है। बताइए आप लोग पीछे से, ये समुद्र कहां से नापा जाएगा? ये मतलब समुद्र से नाप के आएंगे, जैसे कहें उत्तर प्रदेश कहां समुद्र से नाप कर आएंगे, कहां से नापेंगे बताइए, बताइए आप लोग बताइए। अरे कहां से नापेंगे? मतलब कहीं से नाप दे, रस्सी लगा नाप दिए। भाई हिमालय कितना ऊंचा है नहीं बताएंगे।
एक समुद्र तल होता है, तल, और एक समुद्र का स्तर होता है। तो समुद्र का जो ऊपरी भाग होता है उसे माना जाता है इसका वाटर लेवल जीरो, मतलब ये कहा जाए समुद्र कभी बढ़ेगा ही नहीं। क्या समुद्र बढ़ता है जल स्तर? हाँ, जैसे लोग कहते हैं कि समुद्र में से अगर एक लोटा जल निकालोगे समुद्र में कोई फर्क पड़ेगा? जैसे आप लोग अगर हमारे कोचिंग का फीस भर देंगे तो आप लोग कोई फर्क पड़ेगा? पड़ जाएगा, पास हो जाएंगे ना। तो कारण क्या है कि ये वाटर लेवल, ये वाटर साइकिल जो है, ये इस हिसाब से अपना संतुलन बना के रखता है कि समुद्र का जल स्तर नहीं बढ़ेगा। मतलब जितना जल समुद्र से वाष्पित होगा, सीधी सी बात है, सत्तर परसेंट इकहत्तर परसेंट लगभग जल है, उनतीस परसेंट स्थल है। तो जलवाष्प कहां से होगा? समुद्र से जलवाष्प यहां से होगा। अच्छा, समुद्र के जल कितना पीने योग्य है? ठीक है, तो जो समुद्र का जल होगा इकहत्तर परसेंट जो समुद्र का जल है, यहां से क्या होगा? वाष्पीकरण। अच्छा, वाष्पीकरण होता है तो एक घटना और घटती है, एक घटना और क्या घटती है? जब जल वाष्प रूप में गैसीय रूप में बदलता है उसे हम कहते हैं जलवाष्प। लेकिन जलवाष्प के साथ एक घटना और जुड़ जाती है अपने आप, वो घटना ये जुड़ जाती है कि हमेशा प्योर वाटर ऊपर जाता है, जिसका पी एच मान कितना होता है? अट्ठारह, इक्कीस, सात। अच्छा, इक्कीस में चौदह गया सात, माने जिसका पी एच मान कितना होता है? सात। अच्छा, सात पी एच मान माने क्या होता है? अच्छा, पी एच अगर फार्म भरने में आ जाए तो उसका मतलब दूसरा हो जाता है, और जब परीक्षा में आ जाए उसका मतलब, अब कुछ लोग फार्म वाला पी एच मत समझ लीजिएगा, ठीक है। तो सात पी एच मान का मतलब क्या होता है? मांगता नहीं, केमिस्ट्री मुंह नहीं पढ़े हैं, कक्षा नौ में नहीं पढ़े थे केमिस्ट्री, तब कैसे करें नहीं पढ़े हैं। हमें लगा, हमें हमें खुद पे डाउट होने लगा हम केमिस्ट्री पढ़ेंगे नहीं, तो याद आए नौ दस में पढ़े थे और इंटर में चौरानवे पाए थे सौ में। बताइए आप लोग। हाँ, न्यूट्रल होता मतलब उदासीन। हाँ हाँ बताइए, ये सात का मतलब उदासीन, मतलब ऐसे बच्चों को समझाना तब। अब प्राइमरी के बच्चा कहा जाने की अम्ल का होता है, क्षार का होता है। हाँ, मतलब न रंगहीन न स्वादहीन, ऐसे कुछ होता है क्या? ये ऐसे कुछ होता है ना? हाँ, ऐसे होता है। चलिए, मतलब न महकेगा न मीठ लगेगा न तीत लगेगा, खाली क्या करेगा? तृप्त करेगा। तो ये पानी हो गया। तो जब जलवाष्प होता है तो शुद्ध वाटर ऊपर जाता है, बाकी छूट जाता है। एक प्रश्न और आ जाएगा, जब ऊपर जाएगा तो नीचे क्या बचेगा? समुद्र का खारा पानी माने नमक बचेगा, नून। और जब नमक बच जाएगा तो एक फायदा और हो गया आपका, तो जितने भी भूमध्य रेखी झील है वो सब क्या होंगे? खारे हो जाएंगे। अब एक प्रश्न आपको बन जाएगा, परीक्षा में आ जाएगा कि भारत में सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है?
हाँ, कश्मीर में कैसे हो जाए? कश्मीर में तो बर्फ पड़ता, जहां बर्फ पड़ेगा वो खारा होगा ही नहीं। इसका मतलब जहां सूर्य किरणें तीख तीखी पड़ेंगी, शुद्ध जल ऊपर चला जाएगा, नमक नीचे बचेगा, कहेंगे सांभर झील कहाँ है? राजस्थान में है। तो ये चीजें अपने आप याद हो जाएंगी, पढ़ना नहीं पड़ता। तो हम ये देखते हैं कि समुद्र से जल वाष्पित होगा और वर्षा कहां करता है? स्थल पर। समुद्र से जल वाष्पित होता है, स्थल पर वर्षा करता है, फिर जमीन में जाता है, अंडरग्राउंड वाटर बनता है। हम लोग धरती का सीना फाड़ के समय से चालू करते हैं। अगर एक तो चम्मच धुलना हो तो समय से चालू करके आते हैं, चम्मच धोना होता है, चम्मच अगर कोई आ गया मेहमान चम्मच धोना तो वहां से जाएंगे चालू करके घर के बाहर आएंगे, धोलेंगे चम्मच, फिर वापस जाएंगे, फिर बंद करें, मतलब दस बाल्टी बारह बाल्टी निकालते हैं पानी। ये हमारे देश का विकास हो रहा है, ठीक है। तो हमने ये देखा कि जो वर्षा का जल स्थल पर आता है वो फिर समुद्र में जाता है। कैसे? नाला द्वारा, अच्छा नदी द्वारा। किसके द्वारा? नदियों द्वारा। नदी जाके कहां मिलती है? माने समुद्र से जल वाष्पित होकर स्थल पर जाएगा, स्थल पर कहां जाएगा? नदी में, और नदी से कहां जाएगा? फिर समुद्र में। तो इसे क्या बनता? वाटर साइकिल बना रहता है, ठीक है। इसे कहते हैं जल चक्र। तो जब पेंजिया और पैंथलासा था, क्या तब भी जल चक्र था? था, तभी तो यहां से जल आया। मतलब यहां से वाष्पित होकर जाता और यहां वर्षा होता। अगला प्रश्न, क्या समुद्रों पे वर्षा नहीं होता? होता है कि नहीं होता है? होता है। चलिए, किस जगह वर्षा होती है तो बिजली नहीं कड़कती, बताइएगा, ठीक है। तो ये हमने ये देखा कि यहां पे वर्षा होती थी, तो इसका मतलब पेंजिया से भी नदियां निकलकर पैंथालासा में जाती थी, और जब ये टूट गया तो नदियां क्या हो गया? अब यहां से पानी की धारा यहां गिर जाएगा और यहां वाला, ठीक है, माने अब ये टूट गया, नदी इधर से इधर बह रही थी, बीच में क्या गया, गड्ढा खोद दिए, कहां जाएगी? कल्पना करिए, आप लोग कल्पना करना सीखिए। हाँ देखो, बताया ना, लकड़ी वाले भगवान, देखिए, हाँ
मतलब कि उधर से उसका बहाव क्षेत्र था।
जैसे बहाव क्षेत्र था नहीं था तो नदियां कहाँ जाएंगी? अब जो नदियां सीधे इधर बह रही थी, इधर बह रही थी, इधर जाके इधर भी जा रही थी, बीच में अगर विभंजन हो गया तो नदियां कहाँ जाएंगी? बीच मतलब सारी नदियां लगभग तैंतीस महासागर में जाकर गिरने लगी, ठीक। जब तैंतीस महासागर में नदियां गिरती हैं तो नदियां केवल अपने साथ समुद्र में पानी लेकर नहीं जाती। हाँ हाँ, जैसे अभी कोचिंग में आप लोग पढ़ने आए, रोज झाड़ू लगवाया जाए, लेकिन बीस पच्चीस कागज के पत्ते निकल जाए। कहां से आते हैं? आप आते हैं, कहते पढ़ के हम चले गए, लेकिन यहाँ पे जो क्या कहते हैं, कागज फाड़ के छोड़ के चले जाते हैं, कोई टाफी खा के फेंक देता है, बच्चों वाला हरकत आप लोग अभी भी करते हैं। तो वहां भी ऐसा होता है, नदियां जब समुद्रों में मिलती हैं तो केवल जल ही लेकर नहीं जाती, अपने साथ कोई किसी गधही मर गई, कुतिया कोई मर गई, कुत्ता मर गया, तो लोग कहाँ फेंकते हैं?
तो जब जल स्तर नदी बह के जाता है तो भी उसमें जाता है। कहने का मतलब एक सेंस में नदियां जब समुद्र में गई तो जब नदियां घूम रही होती है, जैसे हमारे यहाँ होता भी पढ़े होंगे बाल विकास में, कौन कौन अवस्था होती है, कौन बुढ़वा अवस्था नहीं, कहते किशोरा नहीं बाल, पहले किशोरा शैशवा, हाँ फिर ऐसे कैसे होती है। लेकिन नदी की बस तीन अवस्था होती है, एक तो बाल्यावस्था, तरुणावस्था, तरुणा माने युवावस्था, और दूसरा प्रौढ़ावस्था। आप लोग वयस्क तीनों अवस्था जानते हैं। जब बाल्यावस्था होती है तो बच्चे एकदम चंचल होते हैं, खूब उर्दंगता करते हैं, किसी कोई मतलब नहीं होते, मन के एकदम साफ होते हैं। जब नदियां पर्वतों से निकलती हैं, नदियां दो जगह से निकलती हैं, एक पर्वत से निकलती हैं, एक पठारों से निकलती हैं, ये बाद में पढ़ेंगे जब नदियां पढ़ेंगे। तो जब नदियां दोनों जगह से निकलती हैं, हिमालय पढ़ा रहे खाली, ये ये हिमालय है अभी, तो जो नदियां निकलती हैं हिमालयी क्षेत्र से तो ऊपर से आती हैं, तो कलकल करके आवाज करते हुए आती हैं, वर्षा की बूंदें और कुछ हिमनद को पिघलाते हुए नीचे आती, एकदम शुद्ध जल होता है, इसे कहते हैं नदी की बाल्यावस्था। फिर नीचे की तरफ बहती हैं, ढलान तीव्र होता, उछलते कूदते नीचे आती हैं, अपने साथ पत्थरों को तोड़ते चलती हैं। तो जब पत्थर के टुकड़े टूटते हैं, पहले क्या होता है, बड़े बोल्डर, छोटे बोल्डर, तो जब ऊपर से आते हैं उनकी वेग क्या होते हैं, तीव्र होते हैं। क्या होते हैं, वेग होते हैं। जो जो नीचे आते हैं उनके वेग क्या होते हैं, तो बोल्डरों को नीचे लेकर चले आते हैं। तो इस अवस्था को कहते हैं नदी की बाल्यावस्था। फिर जैसे ही वो मैदानी क्षेत्र में पहुंचती है तो नीचे जो जो आते हैं उनका वेग क्या होने लगता है, तीव्र हो। अरे यार ऊपर से नीचे आएंगी तो वेग तीव्र होगा। आप लोग तो कॉमन सेंस की बात है, ऊपर से पानी आएगा तो जो जो नीचे गिरे उसकी रफ्तार क्या होगी। और जैसे ही पहली बार वो मैदान में पहुंचती है, कहते हैं नदी की तरुणावस्था। माने आप सीधी सी एक लाइन में अगर कह दें तो इसे कहते हैं जवान होना। और जवान होने में क्या क्या घटनाएं मनुष्य के साथ घटती हैं, वही घटनाएं नदी के साथ। खूब चौड़ी होंगी, माने घमंड खूब आएगा, ठीक, खूब चौड़ी करेंगे, खूब अपने आप को गहरी करेंगी। और जब नदियां अपने आप को गहरी करेंगी, चौड़ी करेंगी, और धारा क्या होगी उनकी, तीव्र होगी, तो खुरापात करते इस उम्र में लोग, उसको ढेला मार देना, उसको पत्थर मार देना, तो खुरापात नदियां भी करती हैं। जब वो चौड़ी होंगी और गहरी करेंगी तो उसे कहते हैं नदियां अपर्दित करेंगी, अपर्दन करेंगी, ठीक। और जब अपर्दन करेंगी, इरोजन करेंगी, तो क्या होगा, अब कहीं गड्ढा खोद दो और मैं पानी डाल दो, ठीक, और खूब तेजी से हिला दो, तो क्या होगा, पानी का रंग बदल जाएगा। काहे बदले जाएगा, और उसमें मिट्टी जो अपर्दित हो वो भी मिल जाएगा। मतलब वेग तीव्र होगा, कटाव तीव्र गति से होगा, और उसका वेग, तो उस समय अगर कोई गधा अगर फेंक दिया जाए या गधही कोई फेंक दिया जाए तो उसका बह जाएगी। क्या हो जाएगी, किस वेग से, नदी की धारा की वेग से। तो मतलब वो किसी को उम्र में सेठता नहीं, पापा कुछ बोल दें दो दिन खाना में नहीं खाएंगे, तो उससे भी सरल उपाय, मोबाइल छीन लो खाना खा लेंगे, दो दिन मोबाइल कब्जा कर लो तो खुद ही खा लेंगे, एक दिन में खा लेंगे। ये नई टेक्निक है हमारे घर की, खाना नहीं का मोबाइल वोबाइल जमा हो जाता है, ठीक है।
तो अब क्या होगा, तो नदियां तीव्र गति से बहती हैं तो कटान खूब करती हैं। काटेंगे किसको अब? मैदान को। और जो जो आगे बढ़ेंगी त्यों त्यों उम्र ढलता जाएगा, और जो उम्र ढलता जाएगा तो कहते हैं बुढ़ापा। तो घमंड धीरे धीरे क्या होता है, टूटना शुरू होता है। घमंड क्या होता है? अब जैसे भी कहें सिलेंडर ले जाना तो आदमी उठा के लेके वहां तक पहुंच जाएंगे तीस किलो, और तो बुढ़ऊ कहते हैं साठ साल के, यहाँ सिलेंडर वहां ले जाओ तो क्या करेंगे, जुगाड़ से ले जाएंगे, थोड़ा उठा खसकाएंगे, उठा खसकाते करते वहां ले जाएंगे, और आप कांधे पर लादे पहुंचा दिए, हमसे तो उठबे नहीं करेगा। ठीक है, अरे कुपोषित परिवार हम लोग खाए पिए परिवार यहाँ नहीं। अब देखते हैं तो जब नदियां धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ती है तो सागर की तरफ जाना है। जब सागर की तरफ नदियां बढ़ती हैं तो उनका वेग धीरे धीरे क्या होगा, जब कम होगा तो मलबा क्या करेंगे, धीरे धीरे जमा करना शुरू करेंगे। और जब सागर तक पहुंचती हैं तो उनकी क्या अवस्था आ जाती है, वृद्धावस्था। और उनका वेग क्या होगा, तीव्र नहीं होगा, वेग एकदम स्लो हो जाएगा। तो जो अपरदित मलबा होता है वो धीरे धीरे क्या होता है, जमना शुरू होता है। कहां? नदी के मुहाने पर। और जब नदी के मुहाने पर जम जाएगा तो कल्पना करिए, थोड़ा सा खाली सोचिएगा, एक तो नाली बह रही है, क्या बह रही है, नाली जानते हैं ना, बह रही है, इतना छोटा सा कोई पत्थर आ गया, इतना छोटा सा पत्थर आ गया, फिर बहते बहते एक छोटा सा पत्थर आ गया था, बह रहा था, तो एक छोटा सा पंख आ गया, ठीक, बिस्किट की पन्नी आ गई। उसके बाद ये इतना पूरा जगह कवर कर लेगा, यहाँ पूरा मिट्टी जम जाएगी और एक लेयर बना लेगा। अब जलस्तर क्या होगा, ऊपर से बहना शुरू होगा। तो जो मलबा होता है आगे से पीछे की तरफ जमता है। ध्यान समझिएगा, पहले जैसे मान लीजिए कोई गधई बहते हुए जा रही थी, एक डंडे फंस गई गधई, तो अब इधर जो पानी जाएगा वो रुक जाएगा, और धीरे धीरे क्या होगा, इसके चारों तरफ मलबा एकत्रित और इकट्ठा हो जाएगा। तो नदी की धारा क्या हो जाएगी, उसकी वेग इतना तेज नहीं जो तोड़कर बगल कर सके, वो क्या करेगी, बगल से निकलना। जब बगल से निकलना प्रारंभ कर देगी तो उसी समय डेल्टा का निर्माण होगा। क्या होगा? अब डेल्टाओं के प्रकार ही पढ़ा सकते हैं, लेकिन यहां उतना मामला नहीं है। अब क्या करेंगे, नदी कई शाखाओं में वितरित। अब ध्यान दीजिए, जब बुढ़ापा आता है तो क्या कहते हैं, बुढ़ापा आ गया तो नदी क्या होती है, कई वितरकाओं में टूट, मतलब उनकी इतनी हिम्मत नहीं होती कि उसे तोड़ दे। और वही जो जवानी होती है उनकी, जब तरुणावस्था होता है तो बगल में पत्थर को भी काट देती है, पत्थर को काटती तभी तो मलबा आता है, और उसको ले जाके जब समुद्रों में गिराती है, समुद्र धीरे क्या होगा। आप कुछ मत करिएगा, छोटा सा प्रयोग करिएगा, हम लोग तो बहुत कर चुके हैं, खुरापाती बचपन से रहे हैं। जैसे नाली जहां निकलता है गड्ढा खोद दीजिए, और दो ही छह महीना बाद जाइए गड्ढे में, एक बार डंडा से नाप के आइए गड्ढा कितना है, और हर एक एक महीने में गड्ढा नापते जाइए, तो दो ही छह महीने बाद गड्ढा गड्ढा क्या हो जाएगा। अब बताइए, आपके यहाँ कपड़ा धुलने के बाद, नहाने के बाद गड्ढे में ऐसा क्या जाता है, गड्ढा भर जाता है। और सबसे बढ़िया सफेद कलर से गड्ढा भरेगा। किस कलर से भरेगा? काला कलर से होता है यार। कभी देखे हो क्या नहीं नाली वाली खुदाई?
सफेद कलर है, काला कलर, तो वो वही वास्तविक मलबा है। और जब ये नदियों में का मलबा जब समुद्रों में जमता है यहाँ पे, तो उससे क्या होगा, समुद्र धीरे धीरे भरना। तो ये एक दिन की प्रक्रिया नहीं है कि एक दिन में नदी बहाया और लेके समुद्र में डाल दिया। ये सालों साल चलने वाली प्रक्रिया, कई सौ साल, कई लाख साल चलने के बाद नदियां क्या करी, इसमें लाके मलबा, एक होता है मलबा, एक होता है मलबा, और मलबा को अवसाद कहते हैं, कुछ और मत समझ लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको लाके क्या करती हैं, खूब जमा करती हैं। जब जमा करेंगे नदी का स्तर क्या होगा, ऊंचा होगा। अगर कोई प्रश्न पूछ दिया जाए कि एक गिलास में पानी भरा हुआ है, ये गिलास वाला बनाने हमको नहीं आता, पानी भरा हुआ है और उसमें अगर एक टुकड़ा बर्फ डाल दिया जाए, लबालब भरे गिलास में एक छोटा टुकड़ा बल्ब का, बर्फ का, बर्फ जानते हैं आइस, डाल दिया जाए तो गिलास का जल स्तर बढ़ जाएगा, घट जाएगा, ज्यों का त्यों रहेगा, या कोई परिवर्तन नहीं होगा? ये बाद में बताइएगा। हाँ अच्छा, कोई कह रहा बढ़ जाएगा, कोई कह रहा घट जाएगा, तो गुप्त उष्मा क्या होता है ये बाद में बताइएगा, ठीक है। लिखित वाले सिलेबस में है ये गुप्त उष्मा क्या होती है। अब हमने ये देखा कि जब जब मलबा यहां के भरना शुरू होगा तो जलस्तर क्या होगा, जलस्तर ऊंचा हो या ना हो, लेकिन तली धीरे धीरे क्या होगी, ऊपर आएगी, माने उस सागर की गहराई धीरे धीरे। और जब धीरे धीरे मलबा वलित हो गया, मलबा क्या हो गया, वलित, उसके बाद गोंडवाना लैंड टूट गया और अंगारा लैंड टूट गया। अंगारा लैंड टूटा तो तीन बड़े महाद्वीप बने, कौन कौन? एक बना यूरेशिया, जो दो महाद्वीप है, यूरेशिया टूट गया, यूरोप धन, यूरेशिया एक ही दृढ़ भूखंड है हमारे पृथ्वी का, मात्र ऐसा दो महाद्वीप है जो एकल रूप में जुड़ा है, बाकी सभी महाद्वीप एक दूसरे से स्थल से नहीं जुड़े हैं इस समय। तो यह सबसे बड़ा दृढ़ भूखंड यूरेशिया माने यूरोप धन, छोटा सा बच्चा टूटा यहां से, ग्रीन का ग्रीनलैंड, यहां पे ग्रीनलैंड, फिर उत्तरी अमेरिका, तो तीन महाद्वीपों का निर्माण हुआ। जब गोंडवाना लैंड टूटा, देखिए ध्यान दीजिएगा, यहां से टूटा यूरेशिया, बीच में क्या बनाया, उत्तरी अमेरिका और ग्रीनलैंड, बीच में यही पानी पानी आ गया। अभी देखिएगा ये भी टूटा, यहां बना क्या बना, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, नीचे वाला नीचे अंटार्कटिका महाद्वीप, यहीं से निकला अफ्रीका और यहीं से निकला ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया बाद में भारतीय प्रायद्वीप भी गोंडवाना लैंड का हिस्सा है। जब ये गोंडवाना लैंड और यूरेशिया का जो दृढ़ भूखंड एक तरफ बढ़े तो जो बीच का मलबा था ये क्या हो गया, ये कॉपी दीजिएगा, अरे फाड़ेंगे दो पेज, ठीक है। ये कॉपी जब इधर से प्रेशर पड़ेगा तो या तो ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा। अब नीचे जाने की तो जगह नहीं है तो जाएगा किधर, तो इससे क्या होगा, वलन कहते हैं इसे। और जब वलन हुआ तो बीच में वलित पर्वत का निर्माण हुआ, जिसे हम कहते हैं वर्तमान हिमालय। इसे क्या कहते हैं? वर्तमान हिमालय। मतलब ये टेथिस महासागर का मलबा जब वलित हुआ, जैसे आप लोग जानते हैं बांस की जो पतली वाली होती है जिससे आप बचपन में खिंचाए हैं, हरियर वाला होता है और सूखा वाला होता है, इसे कईन कहते हैं। हाँ, अगर दोनों से वृत्त बनाना हो तो सूखी कहीं से बनेगा या आ, हरे वाले कहीं से, जिससे आप मार खाए हैं, हरे वाले से कहा है, और सूखा वाला। तो जो मलबा वलित होता है, एक शब्द यहां और सुन लीजिएगा, जब मलबा के जमाव से जिस चट्टान का निर्माण होता है उसे अवसादी शैल कहते हैं। ये बाद में शैल में पढ़ेंगे। तो यहां अवसादी शैल बनेगा तो ये क्या होगा, आसानी से क्या होगा, ऊपर उठ जाएगा बिना टूटे फूटे। तो यहाँ पे जहां पे कभी सागर लहराता था, टेथिस महासागर लहराता था, आज वहां दुनिया की सबसे ऊंची चोटी वाला एक महान हिमालय का निर्माण हुआ। किसका? अब अगला प्रश्न उठता है, सर ये कैसे पता कि वहां पे टेथिस महासागर था? आप वहां देखने गए थे का? सीधी सी बात, आपके मन में भी प्रश्न उठ सकता है कि ये हिमालय बना कैसे। तो जब आज भी हिमालय पे बड़े बड़े मच्छरा मछली के हड्डी मिलते हैं, तो जब मछलियों की हड्डी मिलते हैं, मछरा माने पुल्लिंग और मछली माने स्त्रीलिंग, तो जब मछलियों के हड्डियां मिलते हैं, कंकाल मिलते हैं, तो ये बात विदित या ज्ञात होता कि हिमालय में मछली कैसे गई, पौड़ कर गई होगी, तैर कर या पंख लगाकर, या उस समय के जमाने में भगवान रामचंद्र जी के और रावणवा के जो उड़नयान थे, कौन वाला था? अच्छा पुष्पा का विमान, अच्छा पुष्पक विमान जो था वो उड़ता था, तो उसमें मछली को लाद के ले जाते होंगे एक जगह से दूसरी जगह, तो वही हिमालय गिर जाता होगा। वही आज उसकी हड्डियों के अवशेष मिलते हैं, जलीय जीवों के अवशेष मिलते हैं। इसका मतलब यह है कि जहां पे आज महान हिमालय है वहां कभी सागर था और वह मछलियां वहीं मर जाती। जैसे कोई गदही मर जाए, पानी फेंक दी, कहां जाएगी? कुछ दिन बाद पहले डूबेगी, फिर ऊपर आएगी, फिर मोटी होगी, फिर नीचे जाएगी। ऐसे ना होता है। तो जब नीचे जाने के बाद उसका क्या बचेगा? हड्डी नहीं, कंकाल। अच्छा, हड्डी और कंकाल में कोई अंतर रहेगा? एक एक पार्ट तोड़ के भेजेंगे तो हड्डी होगी और कंकाल पूरे शरीर का ढांचा मिलेगा, क्या कहते हैं? कंकाल। ठीक, तो यहां पे वो मिलता है, इससे ये विदित होता है जहां पे आज वर्तमान हिमालय है वहां कभी क्या रहा करता था, क्या? तो फिर हम हिमालय देखते हैं, हिमालय की दशा। तो बाद में एक विद्वान और आते हैं, कोबर महोदय, वो कहते हैं भूसन्नति से महान हिमालय का निर्माण। किससे? भूसन्नति। ये भूसन्नति क्या, वो भी देख लीजिए, देख लीजिए।
ये भूसन्नति वो ये भी वो भी ये बात स्वीकार करते हैं कि जहां पे आज महान हिमालय है, कहां है महान, वहां पे कभी न कभी तैंतीस महासागर था। ये कोबर महोदय भी स्वीकार करते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं वो, ये बताते हैं कि जैसे एक गुब्बारा, जानते हैं आप लोग, कल्पना करने का पैसा नहीं लगेगा, गुब्बारे में पहले पानी डालिए थोड़ा सा, क्या होगा, और डालिए, और डालिए, फिर और डालिए, फट जाए। लेकिन फटा नहीं। उन्होंने ये बताया कि जैसे ये स्थान था, मानिए ये तैंतीस महासागर था, क्या था, खूब ध्यान से समझिएगा, समझने का पैसा नहीं लगता, ठीक है। पहले यहां मलबा जमा, इतना जमा, इतना जमा, तो क्या होगा, आपके सर पर पहले एक किलो रखें, दो ही किलो रखें, बीस किलो रखें, दो ही कुंटल रखें, दो सौ कुंटल रखें, दो हजार कुंटल रखें, तो क्या होगा? तो यही कंडीशन के साथ जो जो मलबा वलित तो होता जा रहा, जो जो मलबा बढ़ रहा था तो, तो क्या हो रहा था, अपने आप एक बल काम करने लगा। ध्यान दीजिएगा, ये नीचे की तरफ झुकेगा और जब नीचे झुकेगा तो इसका आयतन क्या होगा, ध्यान से, ये गुब्बारे के नीचे की तरफ जा रहा है ना, तो लगेगा इसे कोई चिपका रहा है इसको, समझ रहे हैं, देख रहे हैं ये इधर प्रेशर में इधर आ रहा है और ये देखिए बढ़ रहा है, फिर देखिए मतलब एक दो है बाह्य बल शक्ति अपने आप इसे काम करेंगे। क्यों? क्योंकि नीचे की तरफ में भग रहा है, मतलब ये इसकी डिजाइन क्या होगी बेचारे यहाँ पर, और जब ये प्रेशर लगेगा यहाँ पे तो यहाँ क्या होगा, इस कोने प्रेशर लगेगा, यहाँ पे स्थल है तो यहाँ पे क्या हो गया, क्या हो गया, वलन हो गया। और जब वलन हो गया तो बीच में क्या हो गया, सपाट, और इधर वलित हुआ इधर। तो वह बताते हैं कोबर महोदय कि भूसन्नति के वजह से एक तरफ हिमालय बना और बीच में पामीर का पठार, जिसे दुनिया की छत कहते हैं। क्या कहते हैं? दुनिया की छत। दो चीजें बनी है, एक तरफ हिमालय के तुरंत बाद क्या है, पामीर का। तो पामीर के पठार ऐसे बना कि बीच का भाग क्या रह गया और कार्नर पे क्या हो गया, दबाइए कस के, कल्पना करिए इसको, क्यों समझिए कि कैसे आया, नीचे बढ़ा, प्रेशर बढ़ा, ये भाग उठा, यहां क्या बन गया, हिमालय। और ये भाग समतल लगे, बीच का हिस्सा है ना कि दोनों कान उसके खड़े हो गए और बीच वाला हिस्सा जो कहते हो, और तो बीच में सपाट हुआ। ये दुनिया की सबसे ऊंची छत पामीर की छत, तिब्बत का पठार बना और इधर हिमालय बना। इधर वाले को बाद में बनाएंगे क्या बना, ये बुद्ध भूगोल में बताएंगे इधर क्या बना, इधर बना हिमालय। अब हिमालय ये तीन तरह से बना, झटके तीन तरह से लगे, पहले छोटा हुआ फिर और ऊपर उठा, मतलब जो जो जैसे बल इधर से लगाया गया तो इधर बल कम लगा तो शिवालिक बना, बल बीच में मध्य हिमालय, और यहां सबसे ज्यादा लगा, सबसे नजदीक था तो इधर से प्रेशर बढ़ा तो सबसे ज्यादा ऊपर वाली तो उठा। तो ये दुनिया की सबसे ऊंची चोटी महान हिमालय, इसे हिमाद्रि श्रेणी कहते हैं, का निर्माण ये कोबर महोदय जी अपने सिद्धांत में कहते हैं। इसे कहते हैं भूसन्नति का सिद्धांत। अभी और दो तीन सिद्धांत है लेकिन उतना क्या करेंगे पढ़कर।
बस इतना बताना था हिमालय का जन्म कैसे हुआ या हिमालय कैसे पैदा हुआ, बस मुझे इतने बात बताने के लिए इतनी कहानी समझानी पड़ी आज, जबकि और बड़ा अध्याय है। मतलब हिमालय की उत्पत्ति तीन घंटे का लेक्चर है, पूरा साल मोसोजियो काल, किस किस काल, कार्बनिक फेरस युग में क्या हुआ, ये सारा युग हमने आपको क्या किया, गायब कर दिया, क्योंकि वो उतना पढ़ेंगे तो ऐसे फाउल हो जाता है। क्या आप लोग को हिमालय की उत्पत्ति समझ में आई? हाँ तो लेकिन एक बात और छोटा सा बताना जो चाहिए वो भी हम बता दे रहे हैं। जब हिमालय बनना शुरू हुआ तो एक घटना और घटी थी कि जो बीच का ये मलबा वाला भाग वलित हुआ, उसके पहले भी यहाँ का जो क्षेत्र था, क्या नाम है, अंगारा लैंड का जो यूरेशिया महाद्वीप का क्षेत्र था, तो जब ये वलन हुआ तो जब दबाव पड़ा तो यहाँ पे पहले से पर्वत बनकर तैयार था। तो पहले तो हिमालय का हमने तीन पार्ट यहाँ देखा, शिवालिक, लघु हिमालय, महान हिमालय। लेकिन हिमालय बनने के पूर्व भी एक हिमालय बनकर तैयार था, हिमालय बनने के पूर्व भी एक हिमालय बनकर तैयार था। इसलिए हम लोग जो पढ़ेंगे हिमालय के चार मेजर पार्ट पढ़ेंगे। पहला पढ़ेंगे ट्रांस हिमालय, जिसे ट्रांस माने पार का हिमालय, माने वो हिमालय बनने के पहले बनकर, उसकी तीन प्रमुख श्रेणियां पढ़ेंगे। फिर पढ़ेंगे तब वही जो किताबों में लिखा है, महान हिमालय, हिमाद्रि श्रेणी, सर्वोच्च हिमालय, पता नहीं क्या क्या नाम इसके। फिर दूसरा लघु हिमालय, और तीसरा फिर खादर बांगर, ये सब आपके सिलेबस में नहीं है, केवल आपके हैं महान हिमालय। तो ये हिमालय पढ़ा देंगे और उसी में तो ये सारी चीजें कल पढ़ेंगे। हिमालय किधर पश्चिम में घुसा है, दोनों तरफ हिमालय दक्षिण दिशा में घुस गया है, घूम गया है। एक तरफ उसे हिंदुकुश कहते हैं, सुलेमान कहते हैं, तो एक तरफ उसे कहते हैं कौन सा, अराकान योमा, क्या कहते हैं, अराकान योमा, पटकाई बुम की पहाड़ियां। अभी देखिए पटकाई बुम, ये सब बड़े अच्छे अच्छे नाम है, गारो खासी जयंतिया, ठीक, हाँ गारो अब समझदार थे, पढ़े हैं आप लोग ना, नामचा बरवा, बड़ा मस्त मस्त नाम है, ठीक। तो इसी के साथ आज हिमालय का इतना टर्म हमने आपको समझा दिया। क्या यहां से अगर आपको कोई समस्या उत्पन्न हो रही हो या ऐसा लगा हो कि कोई टर्म समझ में ना आया हो तो पूछ सकते हैं, क्योंकि हमने हिमालय उत्पत्ति की कहानी शॉर्ट में समझाई है। अब ये मत कहिए सर बहुत लॉन्ग था, ये एकदम शॉर्ट था, क्योंकि अब जिंदगी में अगर आपको किसी बच्चे को समझाना होगा हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई तो आप समझा सकते हैं, क्योंकि इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि उत्पत्ति कैसे हुई, हर बच्चा जानना चाहे, जिज्ञासु होता है। तो हम ये चाहते थे जिस प्राथमिक विद्यालय में आप जाएं, अगर कोई बालक या बालिका ये पूछ दे हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई, तो आप आसानी से हिमालय की उत्पत्ति उसे समझा सके। पेपर लेकर पहले ऐसे था, फिर ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। इसमें भी कई कंडीशन है। कंडीशन ये है कि जो ये आ, महान है और ये शिवालिक है, इसकी चट्टानें एक है, इसकी चट्टान अलग है, तो ये बड़ी लंबी लंबी कहानी, उतनी आपको पढ़ेंगे तो अधिकारी हो जाएंगे। लेकिन आपको होना है क्या, प्राइमरी का एक सहायक अध्यापक, असिस्टेंट टीचर होना है। तो असिस्टेंट टीचर के लिए इतना इतना इनफ है, ठीक है। तो कल हम लोग पढ़ेंगे हिमालय, और हिमालय के बाद पढ़ेंगे हिमालय का जो प्राकृतिक वर्गीकरण है। फिर एक दिन पढ़ लेंगे मरुस्थल, मैदान, पठार। पठार एक लंबा है, सबसे लंबा अध्याय आपका पठार चलेगा, लेकिन हम आपको लपेट के पढ़ा देंगे शॉर्टकट में। हाँ ठीक है, कोई समस्या? हाँ,
ऊंचाई कहाँ से नापी जाएगी?
ऊंचाई समुद्र के स्तर ऊपर से, जल स्तर से। हाँ तेजी से बोलिए, जल्दी से।
सर जब अंगारा लैंड से नदियां निकल रही थी
अंगारा लैंड से नहीं, जब पूरा नदी स्थल से नदियां सागरों में जाती थी, बीच में टूट गया तो जो नदी की धारा थी उसकी मुख मुड़ गया और वो जाकर टेथिस महासागर में गिरने लगी, इसलिए टेथिस महासागर में ओला वलित हो गया। आज भी इसका उदाहरण है, आज भी टेथिस महासागर बचा हुआ है। कहां बचा है कोई किसी को पता है? भूमध्य सागर टेथिस महासागर का बचा हुआ हिस्सा है और वहां आज भी पूरी तरह से मलबा पड़ा हुआ है। टेथिस महा भूमध्य सागर। अब भूमध्य सागर कहाँ है? हाँ, अरे पूछा प्रश्न है भैया, ऐसे आप लोग यूरोप और अफ्रीका को अलग करने वाला सागर भूमध्य सागर है, जहां से यूरोप अलग होते हैं, अफ्रीका अलग होते हैं। अच्छा, यूरोप और एशिया कैसे अलग होते हैं? कीरा पर्वत से, यूराल पर्वत। हाँ, और चलिए कोई बात नहीं, आज भी टेथिस महासागर का मलबा बचा हुआ हिस्सा है जो भूमध्य सागर के रूप में विद्यमान है। आप जाके देखिए, मौका मिले घूमिएगा भाई, मास्टर जी एक करोड़ रुपए कहाँ खर्चा करिएगा, विदेश विदेश भी घूम लीजिएगा। और यहीं पे एक ज्वालामुखी है जिसको कहते हैं भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ, स्टम्प, किसी को स्टम्बोली का ज्वालामुखी, इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं। सब बड़ी बड़ी घटनाएं पढ़ा जाएगा। एक बार आप लोग पहले प्राइमरी के सहायक अध्यापक हो जाइए, फिर यदा कदा पढ़ा जाएगा। ठीक, कोई समस्या नहीं है ना? कोई दिक्कत?
सर, जब वो जैसे नदी का बहाव जब अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड की तरफ था, अगर बीच में भ्रम वो टूट गया तो उसका नदी तो रुक गई होगी गोंडवाना लैंड में ना, पानी तो उधर ही से आ रहा था।
जल्दी नहीं पूछा करिए, चाहे इधर से जा रहे, ये तो मुझे पता भी नहीं कि इधर से आ रहा था कि इधर से आ रहा था, कहीं से भी जा रहा था, बीच में दरार उत्पन्न हुआ, पानी कहाँ चला जाएगा?
एक तरफ तो रुकेगा ना, जैसे ऊपर से अगर पानी आ रहा है एक तरफ तो रुकेगा,
किधर से भी आ रहा है तो रुक गया, हाँ तो एक तरफ जा रहा है ना, बस बात खत्म।
समुद्र का सर जो जल बताएं जीरो पॉइंट छः पाँच परसेंट पीने योग्य।
जल्दी नहीं बताया, पूछा करिए। पूरे पूरे जलस्तर का, पूरे समुद्र का एक सत्तर दशमलव आठ परसेंट जल का जीरो दशमलव छह पांच परसेंट पीने योग्य जल है। ये डी एस एस बी का पूछा प्रश्न है। आगे पेपर सॉल्व करें डी एस एस बी का।
पीने योग्य होगा, कैसे पीने योग्य होगा?
हाँ, पीने योग्य कैसे होगा? मतलब कि वो मृदुल वाटर है, ठीक। और नमक कैसे प्राप्त होता है? ये मृत सागर क्या है? अच्छा, किस सागर में किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति डूब नहीं सकता?
मृत सागर, उसमें लवणता ज्यादा है,
काहे? उससे क्या होगा?
उसमें आदमी तैरता रहा।
आदमी अगर किसी को फेंक देंगे तो डूबेगा नहीं। अगर कभी आत्महत्या करना हो नदी में डूब के तो मृत सागर में जाइएगा ताकि डूब के मरिएगा मत, लेकिन बाहर निकलिएगा तो अंधे हो जाइएगा। क्या नमक ज्यादा है। ठीक, चलिए ठीक है,
आँख बंद करके जाएंगे तब भी।
आग बंद करके जाएंगे तो हथो हथो क्या करेगा। ठीक है, चलिए आप लोग भी शेयर कर दीजिएगा इसको ताकि आप लोगों तक पहुंच जाए। ओरिजिन ऑफ the Himalayas, मैंने क्या पढ़ा? Origin of the Himalayas, Himalaya की उत्पत्ति।